नमस्कार प्रिय दर्शकों, भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता में जो बताया है, अगर उसे हम अपने जीवन में अपनाएंगे तो मनुष्य कभी दुखी नहीं रहेगा। भगवान श्री कृष्ण ने गीता रहस्य में क्या-क्या उपदेश दिए थे, जिनसे प्रेरित होकर महात्मा गांधी ने कहा था कि जब भी मैं किसी घोर दुविधा में पड़ जाता हूं तो मैं गीता उपदेश को पढ़ लेता हूं, इससे मुझे कोई ना कोई विकल्प अवश्य मिलता है। तो दर्शकों, यह वीडियो बहुत ज्ञानवर्धक होने वाला है, आपके जीवन में बहुत काम आने वाला है। तो वीडियो को ध्यान से और अंत तक जरूर सुने और सच्चे दिल से कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। दर्शकों, गीता उपदेश भगवान श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को उस समय दिया गया जब पांडवों और कौरवों की सेना युद्ध करने के लिए रण क्षेत्र में एक दूसरे की आमने सामने खड़ी हो गई थी। जब अर्जुन जैसे महान योद्धा अपने कर्मों से विमुख हो गया, जब अर्जुन अपने मोह, माया और संशय के जाल में फंसकर युद्ध लड़ने से इनकार कर दिया, उसको उस समय यह लगा कि यदि उसको अपने दादा, परदादा, पुत्रों और भतीजा का खून बहाकर राजा ही बनना है तो वह उसके लिए अच्छा नहीं है। इससे अच्छा है कि वह भीख मांग कर ही अपना जीवन गुजार ले, क्योंकि रणभूमि में उसने जब अपने ही खास रिश्तेदारों को सामने देखा और उसका मन अपने ही रिश्तेदारों से युद्ध करने में विचलित हो गया और उसका गांडीव और धनुष नीचे गिर गया और अर्जुन कांपने लगा कि अब वह युद्ध नहीं कर सकता। जब अर्जुन को अपने कर्तव्य और धर्म का मार्ग सही दिखाई नहीं दे रहा था, तो उस समय भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो कर्तव्य और धर्म का सही मार्ग दिखाया, उसी को ही गीता उपदेश कहा जाता है। तुम अपने विश्वासों की उपज हो, तुम जिस चीज में विश्वास करते हो तुम वही बन जाते हो। जो स्वयं पर विश्वास करते हुए लक्ष्य की ओर बढ़ते रहते हैं, उन्हें सफलता जरूर मिलती है। अगर व्यक्ति अपने लक्ष्य के लिए कर्म में पूरे मन से लग जाता है और उसे कर्म करने से खुशी मिलती है, तो सफलता उससे दूर नहीं। हर व्यक्ति के मन में मृत्यु का भय होता है। इस संसार का जब से निर्माण हुआ है, तब से जन्म मृत्यु का चक्र चलता आ रहा है। यह प्रकृति का नियम है। इस सत्य को स्वीकार करके भयमुक्त होकर आज में जीना चाहिए। किसी को भी आने वाले पल के बारे में कुछ नहीं पता होता, लेकिन इस संशय में भयभीत रहने से जीवन नहीं जिया जा सकता। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि व्यक्ति कर्म करने के लिए ही पैदा हुआ है और बिना कर्म किए कोई नहीं रह सकता। फल की चिंता करना व्यर्थ है, क्योंकि इससे मनुष्य का मन काम से भटकने लगता है।
किसी कर्म से सफलता नहीं मिलती तो क्या हुआ, असफलता भी ज्ञान के द्वार खोलती है। अगर बिना फल की चिंता किए कर्म करते रहोगे तो सफलता और मन की शांति जीवन भर तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेगी। जो karmafal से विरक्त होकर कर्म करता जाता है, उसका आध्यात्मिक ज्ञान बढ़ता जाता है। जो व्यक्ति हमेशा स्वार्थ प्रेरित होकर फल की चिंता करते हुए कर्म करते हैं और सिर्फ फल ही उन्हें कर्म करने को प्रेरित करता है, ऐसे लोग दुखी और बेचैन रहते हैं क्योंकि उनका दिमाग हमेशा इसी उलझन में फंसा रहता है कि उन्हें क्या फल मिलेगा। स्वार्थी व्यक्ति सुखी नहीं रह पाता और ऐसे व्यक्ति से कोई भी संबंध नहीं बनाना चाहता। इसलिए स्वार्थ से ऊपर उठें और दूसरों का हित भी सोचें। क्रोध या गुस्सा करना व्यक्ति के दिमाग में उथल-पुथल पैदा कर देता है। आवेश में विवेकहीन होकर कई बार व्यक्ति अपना ही नुकसान कर बैठता है या फिर अपनी ही मानसिक शांति को भंग करके खुद को कष्ट देता है। क्रोध की अग्नि में बुद्धि और तर्क नष्ट हो जाते हैं और व्यक्ति बिना विचार किए बस अपने अहम की तुष्टि करने वाले काम करता है। गुस्सा व्यक्ति की विचार शक्ति को पंगु बना देता है और भ्रम पैदा करता है। मन का स्वभाव है कि ये आसानी से भटक जाता है। अगर जीवन को सफलता की दिशा में ले जाना है तो मन को काबू करना बहुत जरूरी है। श्री कृष्ण कहते हैं कि बार-बार प्रयास करने से धीरे-धीरे चंचल मन को वश में किया जा सकता है। मन को वश में करने से दिमाग की शक्ति केंद्रित होती है, जिससे कार्यों में सफलता मिलने लगती है। अगर मन को वश में नहीं करोगे तो ये आपका सबसे बड़ा शत्रु बन जाता है। इस संसार में ईश्वर कई रूपों में जाना जाता है। इनमें से कोई भी रूप बड़ा छोटा नहीं है। परमात्मा का हर रूप समान है। जैसे हर नदी अंत में सागर में जाकर मिलती है, वैसे ही हर धर्म, मत और संप्रदाय की धाराएं परमात्मा रूपी समुद्र में समा जाती हैं। यह संसार परमपिता का ही स्वरूप है, वो हर कण में विद्यमान है। भगवान श्री कृष्ण उपदेश देते हैं कि हर व्यक्ति को अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। यही धर्म है। अगर अपने कर्तव्य का पालन नहीं किया जाता है तो मन में अशांति और दुख प्राप्त होता है। अपनी पसंद नापसंद, मोह बैर को किनारे रखकर अपना कर्तव्य करो। किसी अन्य व्यक्ति का कर्म आपको कितना भी आकर्षित करे, उसके प्रलोभन में न आए। कष्ट में रहते हुए भी अपना कर्म करना दूसरे की नकल करने से श्रेष्ठ है।
अपने कर्म और कर्तव्य का पालन ही जीवन का सही मार्ग है, क्योंकि कर्म करना अकर्मण्यता से हमेशा बेहतर है। कर्तव्य में दोष देखकर पीछे न हटें, क्योंकि हर कर्म में कोई न कोई छोटा बड़ा दोष हो सकता है, जैसे अग्नि के साथ धुआं भी होता है। सदैव कर्म करो, कर्म करने से पहले विचार करो, लेकिन बहुत ज्यादा विश्लेषण मत करो। अधिक विश्लेषण संशय और अकर्मण्यता पैदा करता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि शारीरिक कर्म से ज्ञान का मार्ग उच्च है और ज्ञान मार्ग से भी ऊपर ध्यान मार्ग है। ध्यान मार्ग पर बढ़ने से ईश्वर को अनुभव किया जा सकता है। जो व्यक्ति मन और इंद्रियों को शांत करके पूर्ण विश्वास से अपना ध्यान भगवान में लगाता है, उसे ईश्वर का ज्ञान और अस्तित्व अवश्य अनुभव होता है। जो हर जगह हर जीव मनुष्य में ईश्वर को देखता है, सबके हित में लगा रहता है, उस पर परमपिता अवश्य कृपा करते हैं। ज्ञान मार्ग हो या भक्ति मार्ग, समर्पण प्रेम विश्वास ही आपको ईश्वर के प्रकाश की ओर ले जाता है। भगवान की पूजा बहुत से लोग करते हैं, लेकिन उनको शांति क्यों नहीं मिलती? क्योंकि भगवान आपके मन में निवास करता है, उसे पता है कि आपका भाव क्या है। श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि संशय, शक करने वाले का विनाश हो जाता है, इसलिए संदेह करने से बचें। अधिक संदेह करने से मन की शांति भंग हो जाती और व्यक्ति भ्रमित होकर अपने संबंधों को नष्ट कर डालता है। जिसे शक करने की आदत पड़ जाती है, उसे इस लोक या परलोक में भी शांति नहीं मिलती। सत्य की खोज ठीक है, लेकिन बिना सच जाने कल्पनावश होकर संदेह करने का अंत दुख क्लेश पश्चाताप के रूप में होता है। जीवन में संतुलन बहुत जरूरी है, किसी भी चीज की अति करना अच्छा नहीं है। जैसे सुख आने पर प्रमाद करना और दुख आने पर निराशा में डूबे रहना, दोनों ही गलत है। असंतुलन जीवन की गति और दिशा को बाधित करता है, जिससे अनावश्यक कष्ट और दुखों का जन्म होता है। जिसके मन, विचार और कर्म में संतुलन है, उसे ज्ञान मिल जाता है और ज्ञान से ही सदा के लिए शांति, संतुष्टि मिलती है। गीता के उपदेशों में कर्मयोग का सिद्धांत कहता है कि संसार से विरक्त होना ही मुक्ति का उपाय नहीं है। संसार में रहकर एक गृहस्थ अपने कर्मों का पालन करते हुए karmafal से विरक्त होकर मुक्ति प्राप्त कर सकता है। सही विचार और उचित कर्म भी आसक्ति को खत्म करने में सक्षम है। अच्छे कर्म कभी व्यर्थ नहीं जाते, चाहे ये दुनिया हो या परलोक। एक अज्ञानी कर्म और ज्ञान को अलग अलग समझता है, लेकिन एक ज्ञानी जानता है कि दोनों एक ही हैं।
लोग ज्ञान की बातें तो करते हैं, लेकिन उसका पालन नहीं करते। बिना पालन किए ज्ञान कोरा रह जाता है, ज्ञान का अनुभव नहीं होता। गीता कहती है कि ज्ञान पढ़ने की नहीं, बल्कि अनुभव करने की वस्तु है, और अनुभव बिना कर्म किए नहीं मिलता। इस संसार में जितनी भी चीजें सांसारिक सुख की श्रेणी में आती हैं, उनकी एक शुरुआत और अंत जरूर होता है। इन सांसारिक सुखों का अंत दुख, कष्ट और दुर्गति के रूप में होता है। इच्छाओं का अंत नहीं है, एक पूरी होती है तो दूसरी नई इच्छा आ जाती है। हर इच्छा से प्रेरित होकर कर्म करना गलत है, क्योंकि ऐसे तो अनुचित कार्य भी होंगे। इच्छाओं से विचलित न हो, उन्हें एक विरक्त दर्शक बनकर देखो और वे चली जाएंगी। परमपिता ही एकमात्र हमारे आधार है और अपने हैं। इस संसार में कोई भी अकेला नहीं है। ईश्वर में विश्वास रखते हुए जो मनुष्य कर्मपथ पर बढ़ता जाता है, वो सदा शांति, सुख और मुक्ति पाता है। भूत और भविष्य की चिंता करना व्यर्थ है, वर्तमान ही सत्य है। जो भी पूर्ण समर्पण से ईश्वर की शरण में आता है, परमात्मा उसका कल्याण अवश्य करते हैं। इस लेख में केवल पंद्रह ही तथ्यों को लिखा गया है और भी बहुत सारे तथ्य हैं। यह गीता उपदेश आज से लगभग पांच हजार वर्ष पूर्व दिया गया था, जिसका महत्व आज के आधुनिक युग में बहुत ही ज्यादा है। इसलिए भारत की प्रसिद्ध व्यक्तियों द्वारा गीता उपदेश के बारे में कुछ इस प्रकार कहा गया है। डॉ राधाकृष्णन कहते हैं कि गीता उपदेश जितने भी हमारे उपनिषद और शास्त्र है, उनमें जो कुछ भी कहा गया है, उस सारे ज्ञान को एक ही जगह इकट्ठा करके उनका सार निकाला गया है। महात्मा गांधी जी कहते हैं कि मुझे भगवत गीता में वह शक्ति मिलती है, वो समाधान प्राप्त होता है जो मुझे कहीं और नहीं मिलता। जब जब मैं निराशा के अंधकार में गिर जाता हूँ और आशा की कोई भी किरण दिखाई नहीं देती, तब मैं सीधा भगवत गीता की शरण में जाता हूँ और मुझे उसमें एक ना एक ऐसा श्लोक अवश्य मिल जाता है जिससे हर समस्या का समाधान हो जाता है और विपत्तियों के बीच मेरे होठों में फिर से मुस्कान आ जाती है। रामानंद सागर कहते हैं, गीता कर्म व भक्ति एक गंगा है जो युगों युगों से इस धरती पर बह रही है और जैसे एक नदी हर प्यासे इंसान की प्यास बुझाती है, यह पूछे बिना कि वह प्यासा किस जाति, किस रंग, किस धर्म, किस देश का है, उसी प्रकार गीता की गंगा जाति, धर्म और देश का भेदभाव किए बिना समस्त मानव जाति के कल्याण के लिए बह रही है।
गीता का कमाल यह है कि किसी मानव के मन या आत्मा में कोई भी सवाल हो, चाहे वह आध्यात्मिक हो, आदि भौतिक हो या सांसारिक हो, हर प्रश्न का उत्तर गीता में मौजूद है। सभी खेल ईश्वर द्वारा ही संभव हो पाते हैं। shrimad bhagwat geeta के अनुसार ईश्वर का अंश जीव है, इस बात को वास्तविक जीवन में मनुष्य कैसे अनुभव कर सकते हैं? वर्तमान स्थिति और अस्तित्व की पहचान असल जिंदगी में कैसे हो पाती है एक मनुष्य को कि मैं अजन्मा हूं। आपके प्रश्न में आपने बार बार किसी का जिक्र किया है। कोई है जो कि जीव ईश्वर का अंश है, इस बात का अनुभव करना चाहता है। कोई है जो वर्तमान स्थिति और अस्तित्व की पहचान करना चाहता है। कोई है जो खुद को अजन्मा जानना चाहता है। कौन है वो? यह जो कोई भी है, इसको ज्ञान अर्जित करने की बड़ी बेचैनी है। इसे जानने के लिए एक पैमाना चाहिए। यह चाहता है कि इसको ज्ञान के माध्यम से अस्तित्व क्या है यह बता दिया जाए, ईश्वर और जीव क्या हैं और इनके बीच क्या संबंध है, यह सब कुछ ज्ञान के माध्यम से जानने को इच्छुक है। कौन हो सकता है? आत्मा को तो विवेचनाओं से फर्क पड़ता नहीं, आत्मा तो सदा ही समाधिस्थ है, उसे ज्ञान की भी आवश्यकता नहीं है। उपनिषद कहते हैं प्रज्ञानम ब्रह्मा, और यहाँ वो ज्ञान की नहीं प्रज्ञान की बात कर रहे हैं, वो जो ज्ञान से भी पहले का है, जिसको बाहर से अर्जित नहीं किया जा सकता, जो असीम है और अद्वैत है, उसका कोई अंश होने का मतलब ही यह है कि आपने उसको बांट दिया, उसको तोड़ दिया, उसे द्वैत में ले आए। जो यह सब करने की चेष्टाओं में लगा रहता है वो है अहंकार, उसको जानने की सबसे ज्यादा उत्सुकता है, और खासकर उसको जो उसे पता है उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर की बात है। अहंकार अधूरा है, सीमित है। वो यहाँ भी जब यह जानना चाहता है कि वो ईश्वर का अंश है या अजन्मना है, तो भी वो खुद के लिए छवि मांग रहा है। वो खुद को एक आखिरी नाम देना चाहता है। उसके मूल में बैठी अहमवृत्ति जुड़ने के लिए हमेशा किसी ने किसी वस्तु की तलाश करती है। उसे खुद को एक पहचान देने की लालसा है। कभी वो खुद को एक बेटा कहती है, कभी वो खुद को दोस्त कहती है, कभी खुद को अच्छा या बुरा इंसान कहती है। और अब उसने कहीं से यह ज्ञान अर्जित कर लिया है कि वो अजन्मा है और ईश्वर का अंश है।
और इसके लिए भी वो किसी बाहरी स्रोत से स्वीकृति की तलाश में है, किसी विधि की तलाश में है। आपको मुक्ति की जरूरत है किससे? खुद से, अपने ज्ञान से। यही ज्ञान आपके लिए बाधा बन गया है और इससे मुक्ति कुछ और ज्ञान प्राप्त करके नहीं मिलती, होश से मिलती है। आपको जरूरत है अपनी दिनचर्या को देखने की। परमात्मा कोई सिद्धांत नहीं है, ये आपका स्वभाव है, इसको जाना नहीं जाता, इसकी पहचान नहीं होती, इसमें जिया जाता है। आपको यह देखने की जरूरत है कि वो क्या क्या है जो आपको इससे दूर ले जाता है, और इसकी एकमात्र विधि है होश जो है उसको स्पष्टता से देखना। यदि कोई विधि या किसी तरह का ज्ञान भी कारगर होगा तो वही जो आपको वापस होश की ओर लेकर जाए। विधियां तो अलार्म की तरह होनी चाहिए जो आपको नींद से जगाएं और फिर खुद शांत हो जाएं। आपके लिए एक होशपूर्ण जीवन सर्वोपरि होना चाहिए। उसके लिए अनेक विधियां हैं। किताब पढ़ना, किसी को सुनना, किसी जगह पर जाना, जो भी कुछ आपको होश की ओर ले जाए वही आपका मित्र है और वही एक उचित विधि भी है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि इंसान के कर्मों से ज्यादा उनको करने के पीछे की नीयत मायने रखती है। अगर ऐसा है तो फिर इंसान को कर्म करने की क्या जरूरत है, जब वो बिना कर्म किए ही सबके प्रति अच्छी नीयत रख सकता है। प्रिय मित्र, ये शब्द भगवान के लिखे नहीं हैं। सब सर्वश्रेष्ठ महापुरुषों द्वारा आत्मशक्ति की सहायता से लिखे गए हैं। पहले ये समझ ले, नंबर दो ये समझ ले, कोई भी जीव कर्म किए बिना नहीं रहता, चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, क्योंकि श्वास लेना व विचार का आना भी एक क्रिया अर्थात कर्म है। और इन्हीं शब्दों में से हमें सत्य निकालना पड़ता है, क्योंकि इसमें सत्य असत्य दोनों मिश्रित है, तभी तो असत्य की व सत्य की वैल्यू है। अर्थात पहचानने के लिए जीव योग्य होगा, अर्थात सत्य का पता कर लेगा। और इसके लिए बहुत तीव्र बुद्धि व विवेक की जरूरत होगी, या ऐसा ही विवेकी कोई शब्द भेदी सतगुरु ढूंढ लो जो आपको शब्दों में से केवल सत्य समझा सके, अर्थात सार सार आपको ग्रहण करवा दे और असार असार छुड़वा दे। एक यह रास्ता है। ये सब कुछ कोशिश आपने ही करनी होगी। गुरु तो केवल ज्ञान देगा और सही गलत समझाएगा, लेकिन समझना आपको ही होगा, क्योंकि जिस चीज से आप सत्य असत्य समझोगे वह अलग अलग करोगे, वह आपके पास ही है, उसे कोई भी आपको दे नहीं सकता। और वह चीज है आपकी बुद्धि व विवेक। गुरु केवल उसको जागृत करता है।
और ये स्वयं की कोशिश के बिना संभव नहीं है। इसलिए ये दिमाग से निकाल दो कि ईश्वर आप पर कृपा करेगा। केवल आप ही आप पर या गुरु ही कृपा कर सकता है, यदि आप चाहोगे तो। इसलिए कहते हैं आपको जानो। कर्म करने की नियत का मतलब है कि एक झूठ बोल रहा है, किसी की जान बचाने के लिए एक झूठ बोल रहा, किसी की जान लेने के लिए। इस प्रकार आप कोई भी उदाहरण से समझ सकते हैं। आगे कर्म करने की क्या जरूरत है, और वो भी बिना कर्म किए ही अच्छी नियत रख सकता है। जवाब कर्म करने की जरूरत है भाई, यदि नहीं करोगे तो आप सही गलत क्या है कैसे जानोगे? वहीं के वहीं रह जाओगे और आपका जीवन व्यर्थ। बिना जाने आपकी नियत कैसी है ये कैसे पता करोगे? तब बुरी नियत कैसी है तभी तो अच्छे का पता लगेगा। आशा है कि आपके तकरीबन भ्रम दूर हो गए होंगे। श्री कृष्ण जी के मर्म को समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए आप किसी जंगल में हैं और आप देखते हैं कि सांप ने एक मुर्गी को जकड़ा हुआ है जो छटपटा रही है। आपके पास एक गुलेल है। आप सांप पर निशाना साधकर गुलेल चलाते हैं, पर अचानक सांप घूम जाता है तथा गुलेल का वार मुर्गी के सर पर लगता है, जिससे उसकी तुरंत मृत्यु हो जाती है। अब यहाँ पर श्री कृष्ण जी की बात के मर्म को समझिए। एक निरीह प्राणी एक ताकतवर प्राणी के शिकंजे में था और बचने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। आप वहां से गुजर रहे थे, उसकी सहायता करना आपका कर्तव्य था। उसके लिए आपको कर्म करना था, जो आपने किया भी आपकी नियत भी ठीक थी, क्योंकि आपके मन में लाचार की सहायता का भाव था। श्री कृष्ण जी का मानना है कि बिना कर्म के कोई क्रिया संपादित नहीं होती, इसलिए कर्म आवश्यक है। हमारी नियत हमारे कर्म को सत्कर्म अथवा दुष्कर्म की श्रेणी में वर्गीकृत करती है। वरन कर्म का रूप परिस्थिति वश परिवर्तित भी हो जाया करता है, परंतु हमारी नियत ही उस कर्म का सही वर्गीकरण कर पाती है। उपरोक्त उदाहरण में यदि नियत को अहमियत न दी जाए तो आप एक निरीह प्राणी के हत्या के दोषी माने जाते और आपका यह कर्म सत्कर्म की बजाय दुष्कर्म की श्रेणी में शामिल होता। पर नहीं, नियत के दखल के कारण ही यह कर्म श्री कृष्ण जी के अनुसार सत्कर्म की श्रेणी में शामिल हुआ होगा। पूर्ण परमात्मा कौन है, उसे कैसे प्राप्त किया जा सकता है और उनकी भक्ति करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका क्या है? देखिए, परमात्मा के बारे में पिछले हजारों सालों में बहुत बताया जा चुका है। बहुत ही गुरुओं ने अनंत लेख लिखे हैं और बहुत ही ग्रंथों में परमात्मा की चर्चा व व्याख्या है।
परंतु आज भी यही सवाल मनुष्य के सामने खड़ा होता है कि आखिर परमात्मा है क्या अथवा कौन। तो पहले तो बात यह समझ आती है कि शब्दों में यह व्यक्त नहीं किया जा सकता कि परमात्मा कौन है, केवल इशारा किया जा सकता है। सत्य में पता लगाने के लिए कि परमात्मा है कौन, श्रम करना पड़ता है, साधना करनी पड़ती है। जब तक साधना नहीं करेंगे तब तक इस सवाल का जवाब मिल नहीं सकता। अगर कोई आपको यह बता भी दे कि परमात्मा कौन है, आप तक उत्तर पहुंचेगा नहीं। आप में ग्रहण करने की योग्यता होनी चाहिए। फिलहाल तो यही बताया जा सकता है कि परमात्मा क्या नहीं है। तो उसके लिए श्री आदि शंकराचार्य जी द्वारा रचित और गुरुमा आनंद मूर्ति द्वारा गाया गया निर्वाण षटकम सुनिए, जिसका लिंक मैंने कमेंट टिप्पणी में साझा कर दिया है। दूसरी बात यह जानना जरूरी है कि परमात्मा को प्राप्त नहीं किया जाता, परमात्मा को उपलब्ध हुआ जाता है। व्यक्ति मात्र परमात्मा को पा नहीं सकता क्योंकि व्यक्ति बहुत छोटा है और परमात्मा बहुत बड़ा। परमात्मा ही स्वयं अपना परिचय देते हैं, अथवा यह कह लें कि व्यक्ति परमात्मा में लीन हो जाता है, परमात्मा ही हो जाता है। यह कार्य कारण के सिद्धांत के परे की बात है। यह कृपा की बात है। श्रम तो करना ही पड़ेगा, साधना तो करनी ही पड़ेगी, और फिर भी यह परमात्मा की कृपा पर ही निर्भर है कि वह जीवन में मूल रूप में उतरेंगे या नहीं। अब बात करते हैं कि परमात्मा कौन है, इसका उत्तर स्वयं कैसे ढूंढ लिया जाए। उत्तर ढूंढने के लिए आपको अपने ही भीतर जाना होगा। अभी ऊर्जा इंद्रियों से बाहर जाती है, उसी ऊर्जा को यू टर्न कर वापस मोड़ना होगा ताकि चेतना स्वयं को ही पहचानना शुरू कर सके। जैसे जैसे और जितने अपने ही भीतर गहरे उतरते जाएंगे, वैसे वैसे परमात्मा के करीब होते जाएंगे। फिर एक क्षण आएगा जब व्यक्ति जिसने अपने भीतर उतरने की यात्रा शुरू की थी, वह परम चैतन्य के रूप में स्वयं को पाएगा, शरीर, मन और चित्त से परे। यही परम चैतन्य परमात्मा है, यही पूर्ण है, यही एक है, मूल स्वरूप में यही आप स्वयं हो। इस अवस्था को चैतन्य समाधि भी कहा जाता है। बहुत गुरुओं ने समाधि पर जोर दिया है। जैसे भगवान बुद्ध सम्यक समाधि की बात करते हैं, महर्षि पतंजलि अष्टांग मार्ग में आखिरी सीढ़ी समाधि को कहते हैं इत्यादि। निर्विकल्प समाधि वो अवस्था है जहां मनुष्य की आंखों पर से मन का पर्दा हटता है और एकत्व के दर्शन होते हैं। क्योंकि बात मन से परे की है, तो मन को बताने के लिए नेति नेति न यह न वह का उपयोग होता है। इसलिए परमात्मा को निराकार, निर्गुण, निर्लेप, निर्भय व अन्य नामों से जाना जाता है।
भीतर उतरने के तो बहुत उपाय हैं, लेकिन जो भी उपाय कर लें, अंत में व्यक्ति समाधि की अवस्था में ही पहुंचता है, जो कि ध्यान का शिखर है। आपने भक्ति मार्ग के बारे में पूछा है तो भक्ति मार्ग की ही बात करेंगे। भक्ति एक बहुत ही सुंदर मार्ग है। नारद मुनि कहते हैं कि भक्ति प्रारंभ में, मध्य में और अंत में हर चरण में मीठी है। कबीर साहब कहते हैं, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोई ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होय। osho कहते हैं प्रेम परमात्मा है, जीसस कहते हैं परमात्मा प्रेम है, गुरु गोबिंद सिंह कहते हैं जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभु पायो। सच्चे अर्थों में प्रेम में, अनन्य भक्ति में परमात्मा की झलक बहुत आसान है। समर्पण स्वत हो जाता है। भक्ति में भक्त और ईष्ट दोनों ही विलीन हो जाते हैं और केवल भक्ति ही बचती है। यह भक्ति परमात्मा ही है। तो ऐसे तो बहुत ही कम या न के बराबर व्यक्ति हुए हैं जिन्होंने भक्ति ही निराकार की, ब्रह्मा की ही कर ली, परम चैतन्य की ही कर ली। गुरु नानक का नाम मन में आता है, किसी माध्यम की जरूरत ही न पड़ी। हम मनुष्यों को अक्सर भक्ति पहले साकार रूप से शुरू करनी पड़ती है, क्योंकि जो है ही निराकार, जो है ही निर्गुण, जिसे छू नहीं सकते, महसूस नहीं कर सकते, उससे प्रेम कैसे कर ले। इसीलिए भक्ति के माध्यम ढूंढने पड़ते हैं। तो भारत की संस्कृति में तो बहुत ही माध्यम बनाए गए हैं। भक्ति में कोई किसी मूर्ति को माध्यम बनाता है, कोई किसी चित्र को, कोई प्रकृति को, कोई किसी पत्थर को ही माध्यम बना देता है और कोई किसी गुरु को माध्यम बना लेता है। अगर किसी का प्रेम अपने प्रेमी के लिए बहुत ही उच्च कोटि का हो तो वह प्रेमी को ही इष्ट बना लेता या लेती है, जैसे स्वयं पार्वती जी ने भगवान शिव को अपना इष्ट बना लिया। यह चुनाव तब आपको करना है कि आपका समर्पण किसके प्रति सहज है। जिसके प्रति समर्पण सहज है उसे इष्ट रूप में देखना काफी सरल हो जाता है। इसमें मनुष्य के लिए सबसे उच्च माध्यम गुरु ही हैं। कबीर साहब कहते हैं, गुरु गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बताए। इसीलिए भारतीय संस्कृति सिखाती है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अगर गुरु ब्रह्मा ज्ञानी है वो वह परमात्मा में ही लीन है, और जो परमात्मा में लीन है वह परमात्मा का ही प्रत्यक्ष रूप है। तुम्हें तो कहूंगा कि एक गुरु खोजो, उससे भी ज्यादा स्वयं को एक ब्रह्मा ज्ञानी गुरु के शिष्य होने के लिए योग्यता पर काम करो। पात्रता बहुत ही कम लोगों में होती है और पात्रता का एक ही मूल है, कितनी प्यास है, कितनी तड़प है, क्या सत्य में परमात्मा को पूरे दिल से पाना चाहते हो? प्यास ही एक सतगुरु से मिलवाती है। क्या इस कदर पाना चाहते हो कि अगर खुद भी मिट जाओ तो उसके लिए पूर्ण रूप से तत्पर हो? जो मिटने के लिए तैयार है वही अनन्य भक्ति के लिए भी तैयार है। यहाँ तक कि अनन्य भक्ति स्वयं उसके जीवन में उतरती है। किसी ना किसी रूप में गुरु उसे प्राप्त हो ही जाएंगे। अगर गुरु है और भक्ति है तो फिर परमात्मा से दूरी कैसी? जो है तो हर जगह पर इस मैं के दृष्टिकोण से नहीं दिख सकता है, तो इस बहती हवा में पर आंखों से न देख पाएंगे। ज्ञान बटोर सकते हैं ग्रंथों से, पर अनुभव में कैसे लाएं, प्राप्त कैसे करें? प्रिय मित्र, जो प्राप्त करने निकलता है उसे जब वो प्राप्त होता है तो वह व्यक्ति वही नहीं होता। परमात्मा की प्राप्ति तभी संभव है जब व्यक्ति न रहे, अहम घुल जाए और वो लीन हो जाए। जब तक उसे प्राप्त करने वाला है वह पास होकर भी पूर्ण रूप में प्राप्त नहीं हो सकता। भक्ति करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका वह है जो आपके हृदय के साथ संरेखित हो। भक्ति हृदय से होती है। हृदय जितना अधिक खुलेगा, प्रेम उतना गहराएगा। प्रेम जितना गहरा होता जाएगा उतना ही समर्पण होता चला जाएगा। जिस पल ये समर्पण पूर्ण होगा, जहां आपका लेश मात्र भी न रह जाएगा, उसकी कृपा बरसती है। भक्ति को कर्म मत बनाइए, अपितु अपने जीवन का ढंग। भक्ति हर पल होती है, हर सांस में वो, हर धड़कन में वो, हर दृश्य में वो। शुरू में तो भक्ति लानी पड़ती है, प्रेम लाना पड़ता है। हृदय के द्वार जो सालों से बंद पड़े थे, उन जंग लगे द्वारों में तेल लगा के खोलना पड़ता है। अहम की परतें बहुत गहरी होती हैं। ये परतें दिखती भी उसी को हैं जो सही में भीतर से जानना चाहता हो। भक्ति एक ऐसा सुंदर मार्ग है जिसमें यह चिंता नहीं करनी होती कि कहां पहुंचे और कहां पहुंचना है, कितना मार्ग बचा हुआ है। बस भक्ति में डूबते जाओ, हर सांस में जपते रहो, हर धड़कन से शुक्रगुजार होते रहो। भक्ति में भक्त नहीं बचता और भक्त जब नहीं रहता तो बस वो ही रहता है और वो ही हो जाता है। फूल की भांति खिल जाओ, इतनी की कहां तक महक जाती है न पता चले, चाहे डाली पर रहो या टूटकर बिखर जाओ, बस भक्ति में महकते जाओ। वो स्वयं आएगा, आया ही हुआ है, बस खुद को उसी में डूबा दो। अपने होने का पर्दा गिरा दो और उसी को होने दो। ऐसा क्या सोचूं जिससे मेरा मन परमात्मा में लगा रहे? आप स्वयं से यह साधारण सा प्रश्न पूछिए कि आप मन से अपने बच्चे अथवा माता पिता के कितने करीब है और उनके बारे में क्या सोचते हैं।
इनमें से कोई आपसे नहीं कहता कि हमारे बारे में सोचो, फिर भी आप सोचते हैं क्यों? क्योंकि उनसे आपका क्या नाता है। आप जानते हैं, आप जानते हैं ये मेरे माता पिता है और इनसे मुझे जीवन में बहुत कुछ हासिल हुआ है। और वही फर्ज आप अपने बच्चे के प्रति भी निभाते हैं। यहाँ जो है सब स्वाभाविक तौर पर स्वत संचालित है, किंतु परमात्मा के लिए दिमाग में प्रश्न है कि ऐसा क्या सोचूं। हम जीवन में जो कुछ हासिल कर पाते हैं उसमें सबसे पहली मर्जी परमात्मा की ही है। बस कमी हमारे अंदर है कि हम परमात्मा को याद करने की वजह ढूंढते हैं और परमात्मा हमें कभी नहीं भूलते हैं। आप जिस दिन से निर्विकार होकर केवल उनकी कृपाओं के लिए नियम से केवल धन्यवाद ही कहना शुरू कर देंगे, परमात्मा के चरणों की अनुरक्ति स्वयं मिल जाएगी। वैसे तो प्रश्न का उत्तर देना कुछ शब्दों में संभव ही नहीं है, क्योंकि यह ज्ञान एक बार सुनने या कह लेने या पढ़ लेने से अंतर्मन में स्थित नहीं होता। इसके लिए निरंतर अभ्यास और विश्वास की बहुत अधिक आवश्यकता है, तभी परिणाम सामने नजर आने लगता है। वैसे तो किसी कारणवश अब मैं कोरा पर नहीं आता, इसलिए अधिक नहीं कह पाऊंगा। फिर भी क्योंकि आपने काफी अच्छा प्रश्न किया है तो यहाँ पर कुछ शब्दों में आपको इसके बारे में झलक देना चाहूंगा। अगर आपको वह उत्तर कुछ हद तक सही लगता है आपके लिए कि आप इन बातों को समझ पा रहे हैं और आगे भी पूर्ण रूप से समझना चाहते हैं, तो बाद में आप मुझे इस विषय में वार्तालाप कर सकते हैं। देखिए, आपके इस प्रश्न का उत्तर भी गीता जी में ही गुण रूप में दिया गया है और पूर्ण गीता ही इसके विषय में कही गई है। ज्ञान योग, भक्ति योग और कर्म योग आइए संक्षेप में जानते हैं कैसे। सबसे पहले तो यही प्रश्न मन में आता है कि हम इन सब बातों में अपना मन लगाए ही क्यों, वैसे भी तो हम जीवन व्यतीत कर ही रहे हैं। दुनिया जीवन व्यतीत कर रही रही है तो भगवान या अध्यात्म या परमार्थिक जीवन की क्या आवश्यकता। तो शुरुआत यहीं से करते हैं कि आपके मन में यह प्रश्न उठा, इसका अभिप्राय यह है कि कहीं ना कहीं आपने भी गीता में भगवान श्री कृष्ण की वाणी को सुना है या पढ़ा है और जीवन के अनुभव के आधार पर कहीं ना कहीं आपको भी उन बातों को मानने का मन भी करता है, सिर्फ दिशा की जरूरत है। कहीं ना कहीं आपके मन में भी यह प्रश्न उठा है तो कहीं ना कहीं यह ज्ञान आया है कि इस जीवन का शाश्वत सत्य क्या है, आनंद कहाँ है, दुखों की निवृत्ति कैसे हो सकती है।
आप इसे जानने के लिए चल पड़े हैं और यही चलना भी परमात्मा की असीम कृपा की निशानी है जो आपके ऊपर हो रही है, क्योंकि यह है प्रश्न। यह ज्ञान भी करोड़ों लोगों में से कुछ लोगों के ही मन में आ सकता है, सबके नहीं। और यह बात भी भगवान श्री कृष्ण ने गीता जी में कही ही है। तो आप अब आती है आती है कि यह ज्ञान मिलने के पश्चात हम आगे कैसे चलें और अपने मन को एकाग्र कैसे करें। तो देखिए, एकाग्र मन वहां होता है जब किसी चीज की आवश्यकता महसूस होती है, उसके पश्चात ही अपने आप हमारी मान्यताओं उसके अनुरूप उसे अपना मानने लगती है, उसके प्रति समय व्यतीत करती है और फिर उसमें रस आने लगता है और उसमें रुचि हो जाती है। देखिए, मान लीजिए कि कोई एक विद्यार्थी है या जिसका भी विद्यार्थी जीवन है, अधिकांश अत सभी पढ़ने में रुचि कम ही रखते हैं। उस उम्र में खेलना अधिक पसंद होता है, तो ऐसे में माँ बाप या बड़े के कहने पर हमें यह दिमाग में बिठाया जाता है कि खेल से ज्यादा एक रूप में पढ़ाई की भी जरूरत है, तभी हम धन प्राप्ति का माध्यम प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे में हमें पढ़ाई की जरूरत पता चलती है तो हम उसकी तरफ मन को मार कर भी पढ़ाई करना शुरू करते हैं। तो ऐसे ही जब हमें ज्ञान से यह पता चलता है कि यहाँ संसार में सब कुछ अनित्य और नश्वर है, तो हमेशा शाश्वत सत्य और आनंद की ओर चलने का मन करता है। ऐसे में ही परमात्मा की कृपा से हमें धीरे धीरे हमारी लगन और प्रयास के आधार पर उत्तर भी मिलते रहते हैं। तो जैसे बच्चे को शुरू में पढ़ने का मन नहीं करता, परंतु बाद में पढ़ते पढ़ते हैं उसे किसी ना किसी सब्जेक्ट में मजा आने लगता है। यही बात परमात्मा श्री कृष्ण ने गीता में भी कही है कि हे अर्जुन, मन को नियंत्रित करना बहुत असंभव सा कार्य है, परंतु अभ्यास से कुछ भी काम किया जा सकता है। सफलता एक बार में नहीं मिलती, धीरे धीरे प्रयास करते रहते हैं तो उसमें सफलता भी मिलती है और रस भी आने लगता है। ऐसे ही हमें यह भी ध्यान देना होगा और समझना होगा कि हम भी बचपन से किसी भी कार्य में एक बार में सफलता प्राप्त नहीं कर पाए, चाहे वह बचपन में बैठना हो, सहारा लेकर खड़ा होना हो, चलना हो, दौड़ना हो, खाना पीना हो, पढ़ना लिखना हो, या कुछ भी छोटे से छोटे काम के लिए भी हमें सैकड़ों सैकड़ों बार अभ्यास करना पड़ा, तब जाकर हम आज के समय में छोटी से कहे जाने वाले उन कामों को कर पाए थे। अब बात करते हैं मान्यता की। हम जाने अनजाने जन्म के साथ ही अपने मन में यह मान्यता बना लेते हैं कि यह मेरा है, यह मेरा नहीं है, यह जरूरी है, यह जरूरी नहीं है।
यह अच्छा है या यह अच्छा नहीं है, और ऐसे ही ना जाने कितने कितने विचार हर विषय के ऊपर हमने अपनी मान्यता में बना रखे हैं। ज्ञान से या अज्ञान से हम रोज ही इन मान्यताओं के आधार पर अपना जीवन चलाते हैं। मान लीजिए आपके हाथ में एक कांच का टुकड़ा है, आपने उसे ऐसे ही देखा और टेबल पर रख दिया। थोड़ी देर बाद किसी ने आपको बताया है कि वह कांच का टुकड़ा नहीं दस करोड़ का कोई हीरे का टुकड़ा है, तो उसी क्षण आपकी मान्यता, उसको देखने का नजरिया, उसको संभाल के रखने का नजरिया, अपने आप को धनवान समझने के प्रति सोच, सब कुछ बदल जाता है। ठीक ऐसे ही हमें यह मानना और जानना होगा कि यह जीवन क्या है, हम यहाँ किस लिए आए हैं और हमें क्या चाहिए। जब धीरे धीरे इन प्रश्नों का उत्तर हमारे मन मस्तिष्क में उतरना शुरू हो जाएगा तो पुरानी भौतिक मान्यताओं की जगह नए रूप की आध्यात्मिक और परमार्थिक मान्यताएं से हमारा दृष्टिकोण एकदम अलग हो जाएगा। जब हमें यह पता चलेगा कि यह जो हम सब कुछ पाने के लिए कर रहे हैं वह कुछ भी हमारा नहीं है और कुछ भी साथ नहीं जाएगा, तो हम अपना समय इधर व्यर्थ नहीं गवाएंगे। यह ठीक वैसे ही होगा। मान लीजिए आपने कोई सपने में अच्छा या बुरा, अमीर या गरीब, धनवान या निर्धन, किसी संबंध में कुछ देखा और वहां पर सोचा, आपको सुख या दुख की अनुभूति हुई, परंतु जैसे ही आपने आंखें खोली और आपने यह महसूस किया कि यह तो सिर्फ सपना था, तो आप उसके विषय में रोज चिंतन नहीं करेंगे और ना ही बार-बार उसी बात को दोहराकर अपना समय व्यर्थ करेंगे। तो बस ऐसे ही हमें जब यह मान्यता ज्ञान से, भक्ति से, कर्मों से हमारे अंतर्मन में बैठ जाएगी कि हमारे लिए सही मायने में क्या जरूरी है और क्या नहीं, तो अपने आप मन एक जगह केंद्रित भी होगा और लगने भी लगेगा, और एक बार लग गया तो उसमें रस भी आएगा और सब कुछ फिर अपने आप होगा। तो प्रिय दर्शकों, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं। धन्यवाद।